तो इसके जैसे कईल लॉंडे हैं, जो गाते बढ़ियां हैं और एक्टीव बढ़ियां करते हैं, इनको प्लैक्टफॉम नहीं मिला नितीज जी, महसूस हो सके कि ये लड़का बिहार में होकर यूपी में जाके पढ़ता है, का है कि तीन साल में ग्रेजुएशन नहीं होता, इसके बाद सब लोगों को बुलाएंगे फिर से, वो है हमारे गीतकार साहब, गीतकार साहब जो हैं वो इसलिए इनको अंतिम तक रखे थे, क्योंकि कुछ सुरुआत होगा तो सुरीला होगा, आपका जो बेस्ट सौंग है, उसका 20 सेकंड गागे सुनाएं फिर इंटर्व आना है कि आप, नन्ही सी हसी भोली सी खुसी प्यारी सी वो राहें भूल गए, जब देश ने दी आवाज हमें हम घर की राहें भूल गए, हम सोए नहीं कई रातों से आई जाने वतन सो चांद बुझे, हम नींद उसी दिन आएगी जब देखेंगे आबाद तुझे, तेरी मिटी में मिल जावां गुल बन के मैं खिल जावां इतनी सी है दिल की आरजू, तेरी नदियों में बह जावां तेरे खेतों में लहरावां इतनी सी है दिल की आरजू, पत्रकार किसी को ज्यादा समय नहीं देता है जब जिस किसी के हाथ में जब माइक होता है तो अपने आपको शेहनसा समझता है हम 20 सेकंड बोले थे पता नहीं कितना गाया लेकिन हमको बहुत मज़ा आया हम एक लड़की का इंटरव्यू के थे सनेचरी बजार जाकर संजना तो 464 नंबर लाई थी 25,000 लोगों ने अब तक उसको देखा है नहीं देखा तो आप जा कर देखिए तो मैंने एक लाइन कहा था कि जो ओलम्पिक में पुरेवी शुभर में माइकल फ्लेप स्वीमिंग में बहुत तेज स्वीम करता है ना तो हमारे गाउं सल्लेपूर रम आपको दिखाते हैं कलाकारी क्या होता है लेकिन आपको समय कैसे होगा नौ जून से अमित साजी परचार करने वाले हैं चुनाओ का जद्यू वाला परचार करिए तेरी अस्वीजी ट्रिपल मडर में बीजी हैं लेकिन इन कलाकारों को देखने के लिए सरकार के पास फूर इसके चलते जबंए लेकिन लेनापड़ा है। जो भी टीम ड्यूरेशन थीजादा लंबा İşक चलते То इसके चलते यूपी यह बीजियु सैधे एक महसूस हो सके कि ये लड़का बिहार में होकर जाके Pढ़ता है काए तो आदर सी बताओ कि और एक और बात बहुत बात हैं कि इतने लड़के-लड़किया है अनुराग को छोड़कर यह सब 12th पास है और यह सब 10th से ही महिनत कर रहे हैं मतलब यह अपने skill को पिछले दो साल से इनहेंस कर रहे हैं अब सबोसकंती आखसे मोंथ हट पर आपपरषुनिटी टो कर लगता है कि यहां पे कुछ नहीं होने वाला है हमें further कहीं जाओगे जैसे हमारा course है जो music में हमको कुछ आगे करना है और music production वगरा करना है तो उसके लिए यहाँ पे पूरे बिहार में हमको कुछ उस तरीके facilities नहीं दिखते हैं तो इसलिए दिल्ली के लिए प्लान किये थे कि वहाँ जाके उसको complete करेंगे फैमिली का सपोर्ट है हाँ फैमिली सपोर्टेड है इनिसियल थोड़ा सा दिक्कत होता है लेकिन कन्विंस कराने में मतलब सक्सेस्फूल रहे तो फैमिली अभी सपोर्टीव है फैमिली सपोर्टीव और बाकी और किसी से कुछ सोच नहीं सोचने वाले हैं बहुत लोग है कि जैसा लोग जानते थे मुझे कि पढ़ने में बहुत ब्राइट था तो इसे डॉक्टर इंजिनियर ऐसा कुछ करना चाहे था लेकिन पता नहीं कौन सा यह लाइन चूज किया है तो ऐसा बहुत बार सुनने को मिलता है लेकिन फिर भी कहीं नहीं जो लगता है कि अपना जो पर्सनल डिमांड है उसको ज्यादा सुनना जाए तो इसलिए वह चीजे हल्प करती है तो आप दिल्ली जाके पढ़ाई करोगा यह के लिए हाँ वो म्यूजिक प्रड़क्शन के कॉर्स के लिए तुम भी कह रहे हो एक तरह से कि यहां पर तुमको प्लैटफॉर्म नहीं मिल रहा है जैसे म्यूजिक में हम कोर्स भी कर रहा है जैसे डिपलोमा हो रहा है मेरा तो उसके लिए भी हमें सिफ्ट करना पड़ा यूपी में इलहाबाद से प्रयाग उनिवर्सिटी से म्यूजिक का कॉर्स चल रहा है तो मुझे नहीं लगता गोपाल गंज क्या मुझे नहीं लगता कि बिहार में भी वैसे म्यूजिक से रिलेटेट कुछ सुबदाय है जिससे कि जो भी मुजिशियन्स हैं उनके लिए कुछ अच्छा हो सके अपोर्चुनिटीज के नाम पर यहां पर दो बार प्रोग्राम सोते हैं एक ओन 15 अगस्त को अंबेद कर भवन एंड देन 26 जनवरी को इसके अलावा अगर अगर अपोर्चुनिटीज प्लैटफॉर्म ढूना जाए त तो निरासा के अलावा और कुछ नहीं दिखाई पड़ता है तो इसलिए आइ थिंक पता नहीं कहां लैक हो सकता है कि ऐसा पहले तो कलाकारों के लिए कुछ सोचा नहीं जा रहा हो अगर सोचा भी जा रहा हो तो करॉप्शन में भी can be the cause तो यही सब दिक्कते आती हैं सब जाएंगे एक बारी अनुराग से एक बाइट और लेंगे अनुराग आप आजाई और सारे लोग आजाएं तो अब लास्ट बाइट लेंगे और खतम करेंगे यह सारे ड्रामे को क्योंकि नितीश जी आपके लिए तो ड्रामा ही था मेरे लिए मेरे आखों में और मेरे तो मेरा ही एजुकेशन जो है जेपी जैप्रकास नरायन जिनोंने कहा था कि सिंहासन खाली करोगी जनता आती है जहां पटना के मैदान में तीन लाक लोगी कठा हो गए थे इंद्रा गांधी को जिन्होंने चुनोती दे दिया और उनकी नाम पर जो युनिवर्सिटी है उसका खेल अब सुनिये खेल यह है कि एक ही बार में बता रहा हूं कि छे साल में मैं ग्रिजुएट हुआ तीन साल का कोर्स डबल डबल गया असान था नौन होना चीए था ना बिल्कुल और जिसके वज़े से क्या होता है ना कि आगे चल के बहुत प्रिशानी भी जिलनी पड़ती है जैसा कि अभी एज भी पीत रहा है हना और जॉब में प्रब्लम होगी अभी हम कुछ दिन में 35 को मार बिहार के जे मुख यह बा क्यों कजि से निवेदन बा के कुछ सोची करी भी होग argent कुछ करी कुछ दिन कुछ होगा हमने के कलकार इसम तो अनुमन हम जालग आ गया गया जनिसम निमन बगल आजानज आजदन नीमन मात घर्लाज़ से काम हो को अब सट अ जाम काम कर जाह आप इसाब जैसे कि कौनों तरह के सिस्टम बन जाओ, जोना कि उह हमने कलाकार तक पहुंचो, डिरेक्टली पहुंचो, या हर जिला में कौनों सुभिधा हो जाओ, यह तरह से हम चाहा तनी कि पूरा बिहार में हो जाओ, जैसे कि हमने के बिहार तनी मुनी तरकी को और हमने क तो अगर in case in future अगर कोई ऐसा ही situation arise होता है तो हम students भी तो यही काम करेंगे तो एक request ही है बिहार सरकार से कि वो कुछ ऐसा education में ही कुछ अच्छा improvement लाए हम जैसे जो future developers हैं हम उनके लिए कुछ आप अच्छा सा लेके आए जिसके वैसे हमें कहीं और ना जाना पड़े किसी और शेहर को हमें ना चुनना पड़े हम अपने future बनाने के लिए लोग उनल के नाम पर ये कहते हैं कि बिहार में लड़कियों के पास maturity यानि परिपकवता नहीं होती है कितनी परिपकवता की बात है कि मानि यह मजदूर भाग रहे हैं तो कुछ वगा तो बच्चे भी भागेंगे अगला ग्यानन जन लास्ट कोमेंट सरकार और सुसाइटी के लिए अगर कहीं कोई प्रोगाम होता है उसमें अगर दस लोग हैं तो होता है कि फिक्स है दस लोग जिससे हम लोग आगे आ सके हमारे जो सब की आर्ट है वो सब आगे आ सके कि सब भी देख सके और मतब जो हो यहाँ हो अगर हम बाहर नहीं जा सकते हैं तो यहाँ हो गाना बढ़ी है गाती हो दो लाइन हो जाए तुमारे भी हमको मिले है आज गड़िया नसे बसे जीवर के देख लेजे हमको करीब से फिर आपके नसीब में यह रात हो नहो शायद फिर इस जनम में मुलाकात हो नहो लग जागले से बढ़िया था अगला आप सिट्टू आएंगे लास्ट कमेंट सुसाइटी और सरकार के लिए हम तो बस इतना कहना चाहें कि मतलब गौवर्मेंट को हम जैसे जो कलाकार हैं हर सहर में एक स्टूडियो टाइप का बना दे ताकि हम जैसे लड़के जाको आपको सीख सके क्योंकि हम लोग जब सीखने हम लोग को जो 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 उतना मतलब सुसाइटी से सपोर्ट नहीं मिलता है अगर गौवर्मेंट अगर एक्सन ले साइटी भी सपोर्ट कर दे हमें अगर हम जाकर सीखेंगे अगर दो घंट आप टाइम देंगे तो साइटी कुछ नहीं बोले अगर खुद से करेंगे और खुद से केमरा लेकर निकल जाते हैं तो लोग कहते हैं कि पढ़ लिख नहीं रहा है अब लास्ट कमेंट मेरा अपना भी बनता है मेरे पास दो आइडिया है नितीश जी आपके लिए नितीश जी या नितीश बाबू आप जो समझ लेजिए पहला आइडिया यह है कि जब पोलियों के लिए अभियान चलाए जाता है दो बूंद जिन्दिगी की वैसे इन कलाकारों के लिए अभियान चलना चाहिए कि यह नचनिया और बजनिया नहीं है इर्फान खान जीन का भी दिहान थो गया मैं उनका बहुत बड़ा फैन रहा हूँ इर्फान खान की मम्मी ने कहा था कि तुम नचनिया बनने जा रहे हो या हमसे दूर मत जाओ इर्फान खान ने कहा कि मुझे जो पसंद है मैं वो करने जा रहा हूँ इर्फान का कितना नाम है आप ये सब जानते हैं दो-चार फिल्म उनकी ऐसी है जिसको देखकर आपका मतलब आख नहीं हटेगा और आप देखते रह जाएंगे वैसे ही पोलियो का रैसा अभियान चलता है नितीश जी आप एक ऐसा एडवर्टीजमन चला सकते हैं जैसे पंजाबी म्यूजिक इंडस्ट्री है जैसे हमको लगता है कि वोल्ड वाइट सुनी जाती है जो भी है हम लोग खुद भी सुनते हैं और वो प्राउडली अपने आपको दिखाते हैं उस तरीके से हम लोग भोजपूरी इंडस्ट्री जो मूजिक इंडस्ट्री है हम चाहते हैं कि हम कुछ भोजपूरी इंडस्ट्री के लिए करें हम मूजिशियंस लेकिन कहीं ने कहीं अगर ऐसा सोचते है तो वो वल्गर्टी जो आजकल भोजपूरी इंडस्ट्री में है वो कहीं ने कहीं आ जाती है तो उस तरीके से हम सोचते हैं कुछ ऐसा सरकार ऐसा करें इस पर कुछ कानून बने कि जिससे कि यह जो वल्गारिटी है वो कहीं न कहीं भुझपूरी से खतम हो तभी हम जाके प्राउडली और हम अगर यहां इस चीज को नहीं कर पाए हम किसी दूसरे जगर जाके उसको उसके म्यूजिक को ठीक कर रहे हैं तो हम चाहते हैं दिल से कि हम बिहारी हैं और हम बिहार के जो म्यूजिक इंडस्टी उसमें कुछ योगदान दे अपना लेकिन कही ना कही यह जो बुति है उसके चलते हैं इस चीज इस से थोड़ा सा डर जाते हैं अपने आपको वहां पे इंटरिूस नहीं कर पाते हैं तो ये चीजए खतम होने चाहिए जो बुल्ग्रेटी है तो तभी हम हो सकता है कि हम यहाँ पे अगर और में भी अगर सीखने के लिए कुछ नहीं हो यहां पर अगर जो सीखते हैं तो उसको हम लोग यहां इंप्लिमेंट कर पाएं यह भी सोचने वाला विशा है सिल्पी आप कुछ कह रहे थी मुझे बस यहां की लोगों से यही कहना है कि जो खुद बिहार के हैं और हम भी बिहार के हैं गुपाल गंजीले से हैं यहां से हम वीडियो बना रहे हैं तो बिहार के लोग हो के भाशपूरी गानों को लोग बोलते हैं कि लड़की हो के भाशपूरी के गाने पर वीडियो ब बोले, मुझे आप लोग से यही कहना है It all depends on the mentality of the people and the uprising of the people Hindi में, इंग्रिश अच्छी है बताये थे पहले हैं आपको तो ये सब कुछ आपके परवरिश पर और आपके बड़े होने की उस प्रविर्थी पर depend करता है कि आपने क्या सीखा हो और क्या देखा है अब अपना अंतिम दे देता हूँ दो बाते, पहरा ये था कि अगर आप ये चाहते हैं कि इन छोटे-छोटे कलाकारों का भला हो सके तो आपको ये करना चाहिए कि जैसे आपने पोलियों के लिए अभियान चलाया इन छोटे कलाकारों के लिए भियान चलाये कि ये नचनिया बजनिया नहीं है दूसरा ये था कि 38 जिला में से 38 विद्याले को चुन लीजिए और उन 38 विद्याले को कुछ फंड दीजिए जहां पर लैप्टॉप, कैमरा और एक चोटा सा स्टूडियो बन सके जहां पर ये लोग अपने पढ़ाई के साथ साथ भी अपने उस स्किल को इनहेंस कर सके जिसके लिए वो लोग प्रतिबद्ध हैं बाकी 38 जिला से ऐसा वीडियो बनाएंगे उन कलाकारों को, उन लड़कों को, उन लड़कियों को चुन कर लाएंगे और नितीश जी सरकार और बिहार के लोगों से ये निवेदन रहेगा कि इन सारे वीडियो को देखिएगा क्योंकि ट्रिपल मडर, हिंदू मुसल्मान, खेत का जगडा और बिहार की राजनीती में बहुतो कुरूची है लेकिन जो असल बिहार का मुद्दा है, जिससे बिहार बढ़ सकता है चाहे वो राजस्व के हिसाब से हो आप ये पता करिये है कि बॉलीवूड बंबई में कितना टेक्स देता है पूरा बॉलीवूड का स्टार सब सोची अगर पटना में उतना स्टार हो जाए देख रहे हैं कि वीडियो बढ़िया होना चाहिए, बहुत बहुत धन्यवाद